ओम नमः शिवाय। जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Vrat Tyohar Totke। मैं हूं आपके साथ Rimjhim Sharma। दोस्तों, Vijayadashami यानी कि दशहरे का त्यौहार इस साल हम 25 अक्टूबर को मना रहे हैं। Vijayadashami बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के तौर पर हम मनाते हैं और इस दिन किए जाने वाले कुछ उपाय बहुत ही विशेष लाभदायक होते हैं और हमारे जीवन में सुख समृद्धि खुशहाली लेकर आते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ Vijayadashami के दिन किए जाने वाले कुछ छोटे-छोटे उपाय जिसे आप ज़रूर अपनाएं अपने जीवन में सुख समृद्धि खुशहाली के लिए। किसी भी काम को आप करना चाहते हैं, Vijayadashami का दिन दोस्तों बहुत ही शुभ माना जाता है और ख़ास तौर पर विजय मुहूर्त में अगर आप कोई काम करते हैं उस काम की सफलता सुनिश्चित है। तो आप भी इन उपायों को ज़रूर अपनाएं। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। इसी तरह की जानकारियों के लिए अगर चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो दोस्तों, मैं बताती हूँ कि Vijayadashami के दिन सबसे पहला उपाय जो है वो आपको क्या करना चाहिए। Vijayadashami के दिन दोस्तों गुप्त दान का बहुत ही ज्यादा महत्व होता है। इस दिन अगर आप कोई नई झाड़ू खरीदकर किसी मंदिर में रख दें, ऐसी जगह जहां कोई ना देख सके, तो समझिए आपके जीवन के सभी कष्टों का अंत हो जाएगा। तो इस Vijayadashami आप भी इस उपाय को करें। गुप्त दान में आप कुछ और भी दान कर सकते हैं, आप किसी बच्चे के लिए कुछ कर सकते हैं, आप मंदिरों में दान कर सकते हैं, आप जो भी चाहें, लेकिन किसी को बताएं ना, वो दान गुप्त रखना चाहिए। दोस्तों, Vijayadashami के दिन शमी वृक्ष की पूजा का विशेष महत्व है, तो इस दिन आपको शमी वृक्ष की विशेष पूजा आराधना करनी चाहिए और उसके बाद उस वृक्ष की मिट्टी थोड़ी सी आप लाकर अपने घर में पूजा स्थल पर आप रख सकते हैं, तिजोरी में आप रख सकते हैं। ऐसा करने से घर में हमेशा धन की प्रचुरता रहती है, वैभव बना रहता है। इस उपाय को करने के पहले आप जरूर मां दुर्गा की सहायिका योगिनी जया और विजया का पूजन करें। रावण दहन से ये उपाय पहले आप कर लें तो बहुत ही अच्छा है। और इस बार की अगर बात करूं, जो विजय मुहूर्त है, जो मध्याह्न मुहूर्त है Vijayadashami का, उसे बहुत शुभ माना जाता है इस तरह के उपायों के लिए। तो वो दोपहर दो बजकर पाँच मिनट से दो बजकर बावन मिनट तक है। इस बीच आप इस उपाय को कर लें, बहुत ही ज्यादा फलकारी रहता है। दोस्तों, एक अन्य उपाय मैं आपको बता दूं, Vijayadashami के दिन मीठी दही भी आप शमी के वृक्ष पर चढ़ा सकते हैं और अपराजिता मंत्रों से शमी वृक्ष की पूजा करें।
ऐसा करना भी बहुत लाभकारी होता है। इससे भी आपके घर में हमेशा के लिए समृद्धि का वास रहता है, परिवार के सभी लोगों से देवी देवता प्रसन्न रहते हैं। तो ये छोटे से हैं, अचूक उपाय है, लेकिन दशहरे के vijayadashami के दिन आप भी जरूर अपनाएं। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं, लाइक ज़रूर करें। इसी तरह की जानकारियों के लिए चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन ज़रूर दबा कर रखिए, क्योंकि हर रोज़ मैं आपके लिए इस तरह की जानकारियां उपयोगी और महत्वपूर्ण लेकर उपस्थित रहती हूँ। आने वाले सभी व्रत त्योहारों की जानकारियां आपको आपके अपने YouTube channel Vrat Tyohar Totke पर मिलेंगे। वीडियो पसंद आए तो शेयर भी जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।